नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत एक बेहतरीन सेशन के अंदर। पशु परिचर भर्ती जिसके लगभग मैं ये बोलूं तो 50 दिन हमारे सामने बचे हैं और इन 50 दिनों के अंदर अगर हमें कर कुछ ना कुछ कर गुजरना है तो अब थोड़ा सा पढ़ाई पे जोर देना होगा दोस्तों। साथियों, पशु परिचर भर्ती को लेकर काफी शानदार तैयारी हमने शुरू से ही करवाई है आपको। अब समय है जिसमें आपका मूल्यांकन हमें करना है और ये मूल्यांकन टेस्ट के माध्यम से ही किया जा सकता है। बेसिक मैं कुछ मॉडल पेपर आपके सामने रिकॉर्डेड डाल रहा हूं, उसके बाद लाइव मॉडल पेपर भी लेकर आऊंगा। एक बार जो मेरी ऑडियंस है, जो मेरे साथ मेरे साथ जुड़े हुए मेरे प्यारे भाई बहन है, ये सभी साथी एक जगह इकट्ठा हो, एकता एक समय फिक्स करें जिस पर हम मॉडल पेपर लाइव रखें। कम से कम 15-20 मॉडल पेपर हम लाइव देखें, उनको हो सरल करें, तब हमें जो तैयारी है उसका अंदाजा लगेगा दोस्तों। पशु परिचर भर्ती 2024 और नवीनतम सिलेबस पर आधारित ये मॉडल पेपर आपके सामने लेकर आया हूं, जो कंप्लीट नवीनतम सिलेबस पर आधारित रहने वाली है दोस्तों। तो एक बार जो भी साथी मेरे साथ जुड़े हैं, जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और नए मित्र हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए दोस्तों। सबसे पहले बता दूं कि आप टेलीग्राम पर अगर मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो लिंक तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, लेकिन Kuchaman Online Classes के नाम से आप सर्च भी कर सकते हैं, आपको टेलीग्राम चैनल है वो मिल जाएगा। बातें होती रहेगी, मनोबल बढ़ता रहेगा। लेकिन क्वेश्चन आपके सामने अगर लेकर आऊं तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, वो दिखाई भी दे रहा है। सन 1730 में अमृता देवी के नेतृत्व में विश्नोई समाज के तीन स्त्री पुरुषों ने वृक्षों को कटने से बचाने के लिए अपने प्राणों की आहुति खेजड़ली में दी। खेजड़ली निम्न में से किस जिले में वर्तमान में स्थित है वो आपको बताना है दोस्तों। जोधपुर के शासक शासक का नाम था अभय सिंह और अभय सिंह के समय की यह घटना है। अभय सिंह राठौड़ राजवंश जोधपुर के शासक, मारवाड़ के शासक थे और ये जो घटना हुई थी ये हुई थी जोधपुर के अंदर। कहां पर? जोधपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, कालीबंगा के लोगों को किस धातु की जानकारी नहीं थी? कांसा, तांबा, लोहा या कोई नहीं? कालीबंगा के लोग, कालीबंगा बेसिक हनुमानगढ़ के अंदर है। कालीबंगा बेसिक कहां पर है? हनुमानगढ़ के अंदर है। और यहां के लोगों को लोहे के बारे में जानकारी नहीं थी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन है, सांभर व अजमेर के चौहानों की जानकारी किस शिलालेख से मिलती है? बिजोलिया, रणकपुर, मानमोरी या चित्तौड़गढ़ के लेख। चौहान वंश की जानकारी हमें मिलती है बिजोलिया शिलालेख से। किससे मिलती है? बिजोलिया शिलालेख से। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, जब महाराणा सांगा मेवाड़ का शासक बना तब दिल्ली पर किसका शासन था? सांगा मेवाड़ का शासक, तो दिल्ली पर शासन था सिकंदर लोदी का। किसका था? सिकंदर लोदी का दोस्तों। अगला देखिए क्वेश्चन आपका, राजवी, सरदार, मुत्सदी, सिया, सिरायत, गनायत, ये सभी क्या है? है तो सामंतों की श्रेणियां। कहां की सामंतों की श्रेणियां हैं ये? तो यह है मारवाड़ के सामंतों की श्रेणियां। कहां की? मारवाड़ के सामंतों की श्रेणियां दोस्तों। मित्रों एक बात नोट करके चलना, आपने ऑफलाइन कोचिंग की होगी, आपने कोई ऑनलाइन कोर्स लिया होगा, या आपने सबसे बेस्ट माध्यम आज तक का सेल्फ स्टडी की होगी, लेकिन इन सबसे ऊपर आपके सामने एक चीज रखता हूं, शायद जो आपका सपना है उसको पूरा करने का एक मौका आपके पास है, और वो है Kuchaman Online Classes का पशु परिचर क्रैश कोर्स। बिल्कुल नवीनतम सिलेबस पर आधारित ये कोर्स हमने जारी किया है। मात्र ढाई सौ घंटे, यानी कि दिन के आप 10 घंटे अगर मानकर पढ़ो तो 25 दिन का समय मिलेगा, और 25 दिन के अंदर अगर आज वर्तमान में आपके 90-100 क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो ये मानकर चलो कि 125-130 क्वेश्चन आप सही करने लग जाओगे दोस्तों। इसके साथ आपको 9000 राजस्थान जीके के क्वेश्चन मिलेंगे। इसके अलावा 3000 विज्ञान के क्वेश्चन इसके साथ मिलेंगे। पशुपालन के 1500 क्वेश्चन आपको साथ में मिलेंगे। थ्योरी की अलग चीज है, थ्योरी छोड़ो, एमसीक्यूज और 30 मॉडल पेपर आपको देखने को मिलेंगे। आशा करता हूं मेरे प्यारे सभी जो दोस्त यहां पर आए हैं वो आज ही अभी जाकर नवरात्रा स्पेशल ऑफर का फायदा उठाते हुए इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार आप जरूर जाकर विजिट करें। मेरे कहने के अनुसार, पहले भी कहता आया हूं, कहने के अनुसार मेहनत करो, सफलता हम दिला कर रहेंगे। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के एकीकरण के समय सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? सबसे छोटी रियासत थी शाहपुरा रियासत। कौन सी थी? शाहपुरा रियासत। क्वेश्चन नंबर 7 है, गोविंद गिरी के नेतृत्व में भील आंदोलन को दबाने के लिए मानगढ़ का जनसंहार किस वर्ष हुआ था? मानगढ़ का जो जनसंहार है ये वर्ष 1933 ईस्वी के अंदर हुआ था। उन्नीस, सॉरी, 1913 के अंदर। कब हुआ था? 1913 के अंदर हुआ था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए आप, राजस्थान की किस रियासत में शिक्षा को असंवैधानिक घोषित कर दिया गया था?
शिक्षा को असंवैधानिक घोषित किया गया था डूंगरपुर रियासत के अंदर। रास्तापाल कांड कहां पर हुआ था? पढ़ा होगा आपने, इंपॉर्टेंट चीज है ये। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, मुगलों के समय वे स्थापत्य शैली में परिवर्तन कहलाता है। क्या कहलाता है? मुगलों के समय हुए स्थापत्य शैली में परिवर्तन को हिंदू इस्लामिक शैली, गोथिक शैली, इस्लामिक शैली या पारसी शैली क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा और काफी बेहतरीन क्वेश्चन है जो एग्जाम की दृष्टि से ये आपके लिए बनता है दोस्तों। और सही रहेगा ऑप्शन डी फारसी शैली। क्या कहा जाता है? फारसी शैली। क्वेश्चन नंबर दस है, वह कौन सा अभिलेख है जो महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालता है? महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालने वाला अभिलेख कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति। कौन सा है? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को मेहराब खां व लाला जयदयाल के नेतृत्व में जनता ने विद्रोह कर मेजर बर्टन व सेल्डर की हत्या कर दी तथा बर्टन का सिर काट कर कहां घुमाया था? कहां घुमाया था? कोटा के अंदर। कहां पर? कोटा के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, वीर भारत सभा जिसकी स्थापना गोपाल सिंह खरवा व केसरी सिंह बारहठ ने की थी, जिसका मुख्य उद्देश्य क्रांतिकारियों के लिए अस्त्र शस्त्र जुटाना था। वीर भारत सभा की स्थापना कब की गई थी? वीर भारत सभा की बात हो रही है तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ दस के अंदर। कब की गई थी? उन्नीस सौ दस के अंदर इसकी स्थापना है जो की गई थी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेरह में अटेंड कीजिएगा आप। तेरह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। वह पहला राजपूत शासक कौन था जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की? किसने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? राव चंद्रसेन। तो कहा जाता है ना, प्रताप का अग्रगामी कौन? राव चंद्रसेन, प्रताप का अग्रगामी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत में पांच वेधशालाओं का निर्माण किसने करवाया था? पांच वेधशालाओं का निर्माण करवाया था सवाई जय सिंह ने। किसने करवाया था? सवाई जय सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वप्रथम कन्यावध पर रोक लगाई गई। राजस्थान में सर्वप्रथम कन्यावध पर रोक कहां लगाई गई थी? तो यह रोक लगाई गई थी कोटा के अंदर। कहां पर? कोटा के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, बिदोड़ी नहीं बिथोड़ी या बिगोड़ी, बिघोड़ी, बिगोड़ी किस प्रकार का कर था? बिगोड़ी नगद कर लिया जाता था भूमि पर, नगद भूमि कर था बिगोड़ी। बी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मेव किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? मेव किसान आंदोलन और इसका नेतृत्व किया था डॉक्टर मोहम्मद अली ने। किसने? डॉक्टर मोहम्मद अली ने। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मोतीलाल तेजावत ने अहिंसक एकी आंदोलन का श्री गणेश किन गांवों में किया था? किन गांवों में किया था? जाडोल व पलासिया गांव में। कहां पर? जाडोल और पलासिया गांव है वहां पर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपका, लड़कियों की शिक्षा हेतु पुत्री पाठशाला की स्थापना कब की गई? पुत्री पाठशाला शायद आज इस वीडियो पर जो भी पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं उनको एक चीज बताना चाहूंगा कि ये क्वेश्चन आपने किसी भी ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पर भी नहीं पढ़ा होगा, लेकिन हम वही क्वेश्चन लाते हैं जो एग्जाम में बनते हैं, समझ गए? तो सही रहेगा ऑप्शन बी 1907 के अंदर। कब? 1907 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 20 है, राजस्थान के प्रथम व्यक्ति कौन थे जिन्होंने सामंतशाही के खिलाफ आवाज उठाई थी? किसने उठाई थी? जे नारायण व्यास ने। किसने? जे नारायण व्यास ने। क्वेश्चन नंबर 21 है, परले प्रतीक्षा नमो नमः नामक लोकप्रिय गीत किस स्वतंत्रता सेनानी ने लिखा? किसने लिखा था? हीरालाल शास्त्री ने। किसने लिखा था? हीरालाल शास्त्री ने यह गीत है जो लिखा था। क्वेश्चन नंबर 22 है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद राजस्थान में सबसे प्राचीन व सबसे नवीन रियासत कौन सी थी? सबसे प्राचीन व सबसे नवीन, सबसे प्राचीन मेवाड़, सबसे नवीन झालावाड़। तो B option Mewar Jhalawar. Question number तेईस है, राणा कुंभा का सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण दुर्ग कौन सा था? सांबा का सामरिक दृष्टि से था अचलगढ़ दुर्ग। कौन सा था? अचलगढ़ दुर्ग दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 24, राणा सांगा किस नाम से मेवाड़ की गद्दी पर बैठा? किस नाम से? संग्राम सिंह के नाम से। क्वेश्चन नंबर 25 है, राजस्थान में अंग्रेजों की प्रथम संधि किस राज्य से हुई? क्वेश्चन नंबर 25, करौली से। किससे हुई थी? करौली से। क्वेश्चन नंबर 26 है, जैन संप्रदाय के किस तीर्थ स्थल को मेवा नगर के नाम से जाना जाता है? मेवा नगर कहते हैं नाकोड़ा को। किसको? नाकोड़ा को। क्वेश्चन नंबर 27 है, रेबारी जाति ऊंटू को पालने वाली जाति का मुख्य आस्था स्थल।
खेड़ किस जिले में स्थित है? खेड़ है बांसवाड़ा में। कहां पर है? बांसवाड़ा के अंदर। नेक्स्ट है, कपड़ों पर प्रिंटिंग की दोनों तरफ छपाई वाली तकनीक अजरक प्रिंट किस स्थान की प्रसिद्ध है? अजरक प्रिंट है ये बाड़मेर की प्रसिद्ध है। कहां की है? बाड़मेर की। नेक्स्ट है आपका, वह किला जिसकी आजादी व अस्मिता की रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर दुश्मनों पर चांदी के गोले दागे थे, वो है चूरू का किला। कौन सा है? चूरू का किला दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीस है, गलियाकोट में किस संप्रदाय की गद्दी स्थित है? गलियाकोट में दाऊदी बोरा संप्रदाय की गद्दी है वो स्थित है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, गागरोन का वह राजा जो राजपाट त्याग कर संत पीपा के नाम से विख्यात हुआ, वे थे राजा प्रताप राव। राजा प्रताप राव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांप्रदायिक सद्भाव का मेला किस लोक देवता से संबंधित है? रामदेव जी से। किससे है? रामदेव जी से। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, गणेश जी का मेला रणथंभौर में किस महीने में आयोजित होता है? गणेश जी का मेला लगता है भाद्रपद में, भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी के दिन दोस्तों। त्रिनेत्र गणेश मंदिर रणथंभौर। अगला क्वेश्चन है, विवाह में आने वाले मेहमानों के लिए गाए जाने वाले गीत क्या कहलाते हैं? ये गीत कहलाते हैं पावना गीत। क्या? पावना गीत। नेक्स्ट, होली पर डांडा रोपने के साथ किस नृत्य की शुरुआत होती है? किसकी होती है? गिद्दड़ नृत्य की। किसकी? गिंदड़ नृत्य की। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, किस संप्रदाय के लोग अपेक्षाकृत वन एवं वन्य जीवों के प्रति अधिक जागरूक हैं? तो वो है विश्नोई संप्रदाय के लोग। कौन? विश्नोई संप्रदाय के लोग। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, किस वाद्य यंत्र में बांस की डांड पर मगर की खाल या नारियल के बाईस पर्दे होते हैं? किसमें होते हैं? जंतर के अंदर। किसमें? जंतर में। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, देवरानी जिठानी का मंदिर है। देवरानी जिठानी का मंदिर है दिलवाड़ा के अंदर। कहां पर है? दिलवाड़ा के अंदर। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, निम्न में से किसका चित्रण कपड़े पर नहीं किया जाता? कपड़े पर किसका चित्रण नहीं किया जाता है? पाने का। पाने कागज पर बनाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है, राजस्थान के प्रसिद्ध पखावज वादक है। राजस्थान के प्रसिद्ध पखावज वादक पंडित पुरुषोत्तम दास। कौन है? पंडित पुरुषोत्तम दास दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका, डूंगरशाही ओढ़नी किस कला से संबंधित है? डूंगरशाही है ब्लू पोट्री से संबंधित। किससे है? ब्लू पोट्री से संबंधित। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, महमूद गजनवी से युद्ध करते समय कौन से लोक देवता वीरगति को प्राप्त हुए थे? कौन हुए थे? गोगा जी दोस्तों, गोगा जी। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा नृत्य मेव जाति द्वारा किया जाता है? मेव जाति द्वारा किया जाता है रतवई नृत्य। कौन सा? रतवई नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चवालीस है, श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी ग्रंथ का संबंध किस शैली से है? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, इसका संबंध है वो किस शैली से है? मेवाड़ शैली से। किससे है? मेवाड़ शैली से। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, मक्का के, मक्का से चलकर आए पीरू ने किस संत को पीरू का पीर की पदवी दी? किसे दी थी? पीरू का पीर रामदेव जी को। किनको दी थी? रामदेव जी को दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छियालीस, मेवाड़ चित्रकला शैली का स्वर्ण काल किस शासक के समय को कहा जाता है? मेवाड़ चित्रकला शैली का स्वर्ण काल किसका काल? जगत सिंह प्रथम का काल। किसका काल? जगत सिंह प्रथम का काल कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सैतालीस है, बारह सौ तीस इकतीस ईस्वी में बना लूणव वसई का जैन मंदिर किस तीर्थकर को समर्पित है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, बार बार एग्जामों में आता है और सही रहेगा नेमिनाथ को। किनको? नेमिनाथ को समर्पित है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, कांच पर सोने का सूक्ष्म चित्रांकन कहलाता है। कांच पर सोने का सूक्ष्म चित्रांकन यह कहलाता है थीवा कला। क्या कहलाता है? थीवा कला। क्वेश्चन नंबर उनपचास है, राजस्थान में प्रतिवर्ष 12 सितंबर को किस स्थान पर वृक्ष महोत्सव मनाया जाता है? वृक्ष महोत्सव कहां पर मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है खेजड़ी ग्राम जोधपुर में। खेजड़ली ग्राम जोधपुर के अंदर। क्वेश्चन नंबर 50 है, माथे पर बांधने वाला आभूषण है। माथे पर कौन सा आभूषण माना जाता है? तीमणिया, नत, रखड़ी माना जाता है। कौन सा? रखड़ी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? पहला है उदयनाथ पर्वत अलवर, त्रिकुट पर्वत जैसलमेर, चिड़ियाटुक पहाड़ी जोधपुर और मुकंदवाड़ा की पहाड़ियां बूंदी बारा है या शेखावाटी में? कहां पर है भाई जी? डी ऑप्शन गलत है। बताओ मुकुंदवाड़ा की पहाड़ियां कहां पर है? ये गलत दिया गया, ऑप्शन डी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, राजस्थान का गोट मांगलोद क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? गोट मांगलोद है जो नागौर जिले का भाग है और ये टंगस्टन के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? अरे गलत है, टंगस्टन के लिए नहीं, जिप्सम के लिए प्रसिद्ध है ये। बी ऑप्शन। डेगाना है टंगस्टन के लिए प्रसिद्ध। नेक्स्ट, कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। माही बजाज सागर परियोजना राजस्थान और गुजरात की परियोजना है। नर्मदा नहर परियोजना राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की है। चंबल नदी घाटी परियोजना राजस्थान व मध्य प्रदेश की है। भाखड़ा नांगल परियोजना पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और ये गुजरात बीच में अटक गया। डी ऑप्शन गलत दिया हुआ यहां पे। क्वेश्चन नंबर चौपन है, तेंदू के पत्ते मुख्यतः किस जिले से प्राप्त किए जाते हैं? तेंदू, तेंदू के पत्ते मुख्य रूप से कहां मिलते हैं? बांसवाड़ा में। कहां पर? बांसवाड़ा के अंदर। क्वेश्चन नंबर पचपन, पश्चिमी मरुस्थल राजस्थान के लगभग कितने क्षेत्र को घेरे हुए? कितने क्षेत्र को घेरे हुए हैं? साठ प्रतिशत से अधिक। माना जाता है कि दो बटा तीन प्रतिशत पर पश्चिमी थार का मरुस्थल फैला हुआ है राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस स्थान पर पशु आहार संयंत्र नहीं है? बिनाई, बिनाई में नहीं है, बिनाई, बिनाई केकड़ी में ही नहीं है, तो अपना ऑप्शन ए सही रहसी। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, राजस्थान का वह जिला जो इसबगोल के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान का जो जालोर जिला है ये इस इसबगोल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध जिला है। किसके लिए? इसबगोल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध जिला है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, राजस्थान में फेल्सपार का खनन सर्वाधिक होता है। राजस्थान में फेल्सपार का खनन सर्वाधिक होता है कहां पर? अजमेर के अंदर। कहां पर होता है? अजमेर के अंदर। क्वेश्चन नाइन फिफ्टी नाइन, बोमोदे पेयजल परियोजना किस जिले से संबंधित है? किस जिले से? राजसमंद जिले से। डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर साठ, राजस्थान के किस प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा मिलती है?
एंटीसोल समूह की मृदा मिलती है पश्चिमी राजस्थान में। कहां पर? पश्चिमी राजस्थान के अंदर। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान की जलवायु में झालावाड़ जिले की श्रेणी है। झालावाड़ जिले की श्रेणी है, उसके बारे में यहां पर बात की जा रही है। और यह श्रेणी में किसमें आता है झालावाड़? ए डब्ल्यू के अंदर, अति आर्द्र जिला। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में लेपिडोलाइट किस्म का अब्रम अभ्रक है, ये किस क्षेत्र में मिलता है? लेपिडोलाइट किस्म का अभ्रक कहां मिलता है? पोटला के अंदर। कहां पर? पोटला में। क्वेश्चन 63 है, सुमेलित कीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। Banswara A W, Pali B S H W, Jaisalmer B W H W और भरतपुर सी ए डब्ल्यू। चार तीन दो एक, ऑप्शन डी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौसठ है, सुमेलित कीजिए कंजर्वेशन रिजर्व व जिला। अच्छा क्वेश्चन है। गोगेलाव कंजर्वेशन रिजर्व है नागौर के अंदर। जोड़बील गाडावाल, जोड़बीड़ गाडावाल बीकानेर में। गुड्डा विश्नोयान जोधपुर में। सुंदा माता जालोर में। दो चार एक तीन, तो दो चार एक तीन अपना ऑप्शन एम में सही है, ऑप्शन ए सही रही। क्वेश्चन पैंसठ है, सुमेलित कीजिए आखेड़ निषिद्ध क्षेत्र और प्रमुख वन्य जीव। आखेड़ निषिद्ध क्षेत्र व प्रमुख वन्य जीव करिए सुमेलित मेरे साथियों। संताल सागर आखेड़ निषेध जलपक्षी के लिए, जरोदा सियार के लिए, उजला चिकारा के लिए और रामदेवरा कांटे वाली छिपकली के लिए। दो तीन चार एक, ऑप्शन सी देखिए सही रहेगा यहां पे, सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, राज्य में कितने रामसर कन्वर्सेशन स्थल है? कितने हैं दोस्तों? दो। अगला क्वेश्चन है, मरुस्थलीय क्षेत्र में विशिष्ट लवण झीलों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? क्या कहते हैं? डांड कहते हैं, डांड। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, राजस्थान की मरुशोभा कहलाता है रोहिड़ा। क्या कहलाता है? रोहिड़ा दोस्तों। Question sixty nine, B W H W जलवायु प्रदेश में कौन से जिले आते हैं?
बी डब्ल्यू, डब्ल्यू अंत में आता है तो डब्ल्यू का मतलब पश्चिमी राजस्थान, ये वाला भाग, तो जैसलमेर, बीकानेर, गंगानगर, अनूपगढ़, फलोदी, चूरू, ये जिले आते हैं। अगला क्वेश्चन, टांका साधन है वर्षा जल संग्रहण का। ये धरातल, धरातल के नीचे बनाया जाता है टांका, जिसमें वर्षा जल इकट्ठा किया जाता है, ये कहलाता है टांका आपका। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, अरावली पर्वत श्रृंखला के प्रमुख दर्रे हैं। ये रहा, आराम से देखिए, अरावली पर्वत श्रृंखला के प्रमुख दर्रे पूछे आपको, देसूरी व हाथीनाल दर्रे, देसूरी व हाथीनाल दर्रे। नेक्स्ट, राजस्थान में तस्तूरीनुमा बेसिन में बसा हुआ नगर उदयपुर, कौन सा है? उदयपुर। क्वेश्चन 73 है, कपास की फसल के लिए राज्य की कौन सी मिट्टी का क्षेत्र अधिक उपयुक्त है? काली मिट्टी, तो ये रहा मध्यम काली मिट्टी क्षेत्र। क्वेश्चन 74 है, हाड़ौती के पठार में कौन से जिले सम्मिलित है? कोटा संभाग, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 75 है, निम्न खारे पानी की जिलों को उनके जिले से सुमेलित कीजिए, यानी कि अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। सांभर जिला जयपुर ग्रामीण के अंदर, डीडवाना डीडवाना कुचामन यानी नागौर में, पचपदरा बालोतरा यानी कि बाड़मेर में, और लूणकरणसर बीकानेर के अंदर। 4 3 2 1, ऑप्शन बी यहां पे सही रहेगा। तो साथियों बेसिक ये पहला मॉडल पेपर सिर्फ और सिर्फ राजस्थान जीके का जो पोर्शन हमारे सिलेबस में उस पर आधारित बनाया मैंने। क्वेश्चनों का स्तर बिल्कुल आपके पेपर का लेवल का लिया मैंने, हर विषय के 25 25 25 75 क्वेश्चन रखे। इस पेपर को अधिक से अधिक शेयर करोगे, अधिक से अधिक मित्रों तक पहुंचेगा ये पेपर, और आपका कमेंट मिलेगा कि सर इसी प्रकार से अब से एग्जाम तक चलने दो इसको, तो प्रतिदिन मॉडल पेपर लाइव आकर सोल्व करवाऊंगा। इसके अलावा मेरे साथियों 25 से 30 दिन 10 घंटे पढ़ाई करना है और पशु परिचर क्रैश कोर्स का हिस्सा आज अभी अभी बनना है दोस्तों। मात्र 250 घंटे समय हमारे पास अभी बहुत है, ये तो छह दिन का समय बता रहा हूं मैं आपको, समय बहुत पड़ा है, पचास साठ दिन पड़े हैं। ये कोर्स आपको ज्वाइन करना है। अगर आप वीडियो आज देख रहे तो आज, कल देख रहे तो कल, परसों देख रहे तो परसों, जिस टाइम देखो ये कोर्स ज्वाइन कर लेना। कोई बड़ी रकम नहीं ले रहा हूं, मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में ये कोर्स वर्तमान में अवेलेबल है, जिसमें recorded classes, e notes, white PDF, MCQs, तीस मॉडल पेपर, तीस मॉक टेस्ट, नवीनतम सिलेबस पर आधारित क्लासें मिलेगी। तो आज ही ज्वाइन करें। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नए सेशन में। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि।